शक की गुंजाइश नहीं है। वो कहता है ना, समय हर घाव को भर देता है। मेरे पैरों की उंगलियां सूज के लाल हो गई है। गाइस, क्या आपको इसकी english पता है? अगर नहीं पता है तो चलिए सीखते हैं, क्योंकि ये सारे sentences ऐसे sentences है जो, जो हमारी डे टू डे कॉन्वर्सेशन में बार बार यूज होते हैं। आज के इस वीडियो में आपको ऐसे ही sentences मिलने वाले हैं जो, जो आप अपनी डे टू डे कॉन्वर्सेशन में बहुत बार यूज करते हैं। तो, तो चलिए सारे sentences को सीखते हैं और अपनी english को स्ट्रॉन्ग करते हैं। सबसे पहला हमारा सेंटेंस है, अगर आपको कहना हो कि आपका बड़ा इंतजार किया तो आप बोल सकते हो I waited long for you. I waited long for you. यहाँ पर किया, किया मतलब ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस हो गया ना, किया, लिया, दिया, ऐसे वाले sentences पास्ट की बात बोल रहे हैं। आपका बड़ा इंतजार किया, इसीलिए हम लोगों ने सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगा दिया, वेट का second form waited. I waited long for you. कोई भरोसे के लायक नहीं है, नो वन इज ट्रस्टवर्दी। भरोसे के लायक के लिए हम ट्रस्टवर्दी का यूज किए हैं। कोई भरोसे के लायक नहीं है, नो वन इज ट्रस्टवर्दी। इसका कोई हल नहीं है, इट हैज नो सॉल्यूशन। इसका कोई हल नहीं है, इट हैज नो सॉल्यूशन। उसके पैर में एक फोड़ा हो गया है, she has a boil on her leg. She has a boil on her leg. मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, आई बेग यू। मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, आई बेग यू। दयालु बनो। गाइस, इसका आंसर आपको देना है कि दयालु बनो को english में क्या बोलते हैं। वह मुझे जीने नहीं दे रहा है, he is not letting me survive. वह मुझे जीने नहीं दे रहा है, he is not letting me survive. मेरा जो मन करता है वो करता हूँ, I do whatever I wish. मेरा जो मन करता है मैं वो करता हूँ, I do whatever I wish. तुम देर क्यों कर रहे हो, why are you delaying. Why are you delaying. बच्चे को बुरी नजर मत लगाओ, don't cast an evil eye on the baby. Don't cast an evil eye on the baby. मुझे घूरना बंद करो, स्टॉप स्टेयरिंग एट मी। मुझे घूरना बंद करो, स्टॉप स्टेयरिंग एट मी। घूरने के लिए यहाँ पर स्टेयरिंग का यूज किया गया। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, वह मुझे घूर रहा है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। कपड़े जल जाएंगे, द क्लोथ्स माइट बर्न। कपड़े जल जाएंगे, द क्लोथ्स माइट बर्न। यहाँ पे माइट का यूज इसीलिए किया गया है क्योंकि पॉसिबिलिटी बहुत लो है। मान लो आप कपड़े को आयरन कर रहे हो, कपड़े अब आपको पॉसिबिलिटी कम है कि कपड़े जल सकते हैं, आप अपनी पॉसिबिलिटी को बहुत ही लेस शो कर रहे हो, टेन टू ट्वेंटी परसेंट की पॉसिबिलिटी शो कर रहे हो कि शायद कपड़े जल जाएंगे, तो हम वहाँ पर माइट का यूज किए हैं। द क्लोथ्स माइट बर्न, कपड़े जल जाएंगे। अपनी बात में वजन रखो, make your opinion count. Make your opinion count. अपनी बात में वजन रखो। ये सेंटेंस हम तब यूज करेंगे जब कोई ऐसा व्यक्ति होता है ना जो अपनी बात को बोलकर तुरंत पलट जाता है, तो वैसे ही व्यक्ति के लिए हम ये यूज करेंगे कि मेक योर ओपिनियन काउंट, अपने बात पर वजन रखो। मैंने बहुत कोशिश की पर सब बेकार। I tried a lot but all in vain.
I tried a lot but all in vain. Guys, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आप लोगों के एक लाइक से हमें बहुत ही मोटिवेशन मिलती है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो आप ज़रूर लाइक करें ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही डे टू डे कॉन्वर्सेशन वाले सेंटेंसेस को लाती रहूंगी। नेक्स्ट है, जो हो रहा है होने दो। Let nature take its course. Let nature take its course. मैं कभी पैसे उधार नहीं लेता। I never borrow money. I never borrow money. तुम खामखा परेशान हो रहे हो। You are stressed for no reason. You are stressed for no reason. समय पर पहुंच जाना। Reach on time. समय पर पहुंच जाना। Reach on time. मुझे इस तरह परेशान मत करो। Don't trouble me like this. Don't trouble me like this. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है। वह मुझे बहुत परेशान करता है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। मैं तुम्हें डराना नहीं चाहती थी। I didn't mean to scare you. I didn't mean to scare you. मान लो आपने किसी को कोई बात बताई, ऐसी बात बताई कि आगे वाला पर्सन डर गया, उसने आपको बोला कि तुमने तो मुझे डरा ही दिया, तब आप ये सेंटेंस को बोल सकते हैं कि मैं तुम्हें डराना नहीं चाहती थी। I didn't mean to scare you. तुम कब सुधरोगे? When will you mend your ways. When will you mend your ways. Her parents अपने बच्चों को बोलते हैं ना कि तुम कब सुधरोगे। When will you mend your ways. ये बुरी नजर उतार सकता है। It can nullify the evil eye. It can nullify the evil eye. उतारने के लिए नलीफाई का यूज किया गया और बुरी नजर के लिए इविल आई। ये अपनी बुरी नजर उतार सकता है। It can nullify the evil eye. रोने से कुछ नहीं होगा। Crying won't help. Crying won't help. उसने पूछा तो था। He did ask. उसने पूछा तो था। He did ask. मैंने खाया तो था। I did eat. मैंने खाया तो था। I did eat. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है। मैंने पढ़ाई किया तो था। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। I will not spare you. मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। I will not spare you. मुझे बासी खाना मत खिलाओ। Don't feed me stale food. मुझे कोई ऐतराज नहीं है। I have no objection. मुझे कोई ऐतराज नहीं है। I have no objection. मेरे साथ बहस करना बंद करो। Stop arguing with me. खाली मत बैठो। Don't sit idle. Don't sit idle. खाली मत बैठो। यह सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ये सेंटेंस आप तब यूज करते हैं, मान लो आपको कोई ऐसा न्यूज़ सुनने मिला जिससे आपके हाथ में जो छोटे-छोटे बाल होता है ना वो खड़े हो जाते हैं, उसे रोंगटे कहते हैं, तो वो खड़े हो जाते हैं। तब आप ये सेंटेंस का यूज कर सकते हैं कि ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। I got goosebump hearing it. यहाँ पर रोंगटे के लिए गूजबम्प्स का यूज किया गया है। I got goosebumps hearing it. यह सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। तुम्हारी नीयत खराब है। You have bad intentions. तुम्हारी नीयत खराब है। You have bad intentions. उसे यहाँ लाओ। इसका आंसर आपको करना है कमेंट बॉक्स में।
बातों को घुमाओ मत। Don't play with the words. Don't play with the words. मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं। I am famished. मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं। I am famished. सब कुछ सही से रखो। Put everything in order. सब कुछ सही से रखो। Put everything in order. आग बुझाओ। Put out the fire. आग बुझाओ। पागल मत बनो। Don't be silly. पागल मत बनो। Don't be silly. मुझे इसी की जरूरत थी। That is what I needed. That is what I needed. मुझे इसी की जरूरत थी। हरगिज नहीं। Not at all. हरगिज नहीं। Not at all. याद रखिएगा मेरी इस बात को। Remember this words of mine. Remember this words of mine. याद रखिएगा मेरी बात को। हम किसी को धमकी देते हुए कहते हैं ना कि मेरी बातों को याद रखिएगा, तो उस समय हम ये बोल सकते हैं remember this words of mine. एकदम से कोई भी चीज नहीं होती। Nothing happens at once. एकदम से कोई चीज नहीं होती। Nothing happens at once. मेरे पैरों की उंगलियां सूज के लाल हो गई है। I have chilblains on my toes. I have chilblains on my toes. अब नहीं तो कब? If not now then when. If not now then when. समय का पूरा फायदा उठाओ। Make the best use of time. Make the best use of time. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, समय को बर्बाद मत करो। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। मेरा दिल फट जाएगा। My heart will burst. My heart will burst. मेरा दिल फट जाएगा। जरा मदद करना। Give me a hand. Give me a hand. जरा मदद करना। ये लोग किसी के सगे नहीं हैं। This people are not devoted to anyone. वह लड़का उसके पीछे पड़ा हुआ है। That boy is pursuing her. That boy is pursuing her. पीछे पड़ने के लिए परसुइंग का यूज किया गया है। That boy is pursuing her. आपका बहुत कर्ज है मुझ पर। I am really indebted to you. I am really indebted to you. कर्ज के लिए इंडेटेड का यूज किया गया है। I am really indebted to you. आपका बहुत कर्ज है मुझ पर। ख्याल तो बुरा नहीं है। Not a bad idea. Not a bad idea. ख्याल तो बुरा नहीं है। अपने रास्ते पे जाओ। Go your way. Go your way. थोड़ा ऊंचा बोलो। Speak a little louder. Speak a little louder. थोड़ा ऊंचा बोलो। एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, थोड़ा धीमा बोलो। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तुम्हें किस पर शक है? Whom do you suspect? Whom do you suspect? तुम्हें किस पे शक है? वह जरूरतमंद है। He is needy. He is needy. थोड़ा जरूरतमंद है। मेरे रास्ते में मत आओ। Don't get in my way.
Don't get in my way. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, मेरे रास्ते से हट जाओ। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट है, जान में जान आई। What a relief, what a relief, जान में जान आई। रहने दो, मैं खुद ही कर लूंगा। Let it be, I will do it myself. Let it be, रहने दो, मैं खुद ही कर लूंगा। I will do it myself. मैं उससे मिलने का समय निकालूंगी। I will make the time to see her. I will make the time to see her. मैं उसे मिलने का समय निकालूंगी। क्या तुम्हारे पास बात करने का समय है? Do you have time for a chat? Do you have time for a chat? मेरी घड़ी हमेशा सही समय बताती है। My watch keeps perfect time. My watch keeps perfect time. अभी साढ़े नौ बज रहे हैं। The time is now half past nine. The time is now half past nine. मैंने तुम्हें अनगिनत बार कहा है। I have told you countless time. I have told you countless time. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है, मैंने तुमसे अनगिनत बार पढ़ने को कहा है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। गाइज, अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से कर दे और नीचे बेल आइकॉन को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले। अगर आप बेल आइकॉन को क्लिक करते हैं तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फोन पे जरूर मिलेगी। तुम मुझसे आखिरी बार कब मिले थे? When was the last time you see her? When was the last time you see her? क्या बर्बादी है समय की। What a waste of time. What a waste of time. क्या बर्बादी है समय की। जरा सा भी समय बर्बाद मत करो। Don't waste any more time. Don't waste any more time. मेरे पास ज़्यादा खाली समय नहीं है। I don't have much spare time. I don't have much spare time. समय बिल्कुल नहीं बचा। We have no time to lose. We have no time to lose. इसमें समय लगेगा। It will take time. It will take time. इसमें समय लगेगा। वो कहता है ना, समय हर घाव को भर देती है। They say that time heal all wound. They say that time heal all wound. आप अपनी दाढ़ी कैसे रखते हो? How do you wear your beard? मुझे मेरे बाल छोटे रखना पसंद है। I prefer to wear my hair short. I prefer to wear my hair short. वो अपने बाल लंबे रखती है। She wears her hair long. वह कभी भी मेकअप नहीं करती। She never wears makeup. She never wears makeup. इस जार में एक किलो आएगा। This jar will hold a kilo. This jar will hold a kilo. चुप रहोगे तुम? Will you be quiet? Will you be quiet? चुप रहोगे तुम? तुम इसे अभी इसी वक्त करोगे। You will do it this minute. You will do it this minute. तुम इसे अभी इसी वक्त करोगे। तुम खामखा परेशान हो रहे हो। You are stressed for no reason. You are stressed for no reason. मुझे कम मत समझना। Don't underestimate me. Don't underestimate me. मुझे कम मत समझना। क्या मैंने गलत समय पर कॉल कर दिया? Have I called at a bad time? Have I called at a bad time?
ये तौलिया नम लग रहा है। This towel feel damp. This towel feel damp. शक की कोई गुंजाइश नहीं है। There is no room for doubt. There is no room for doubt. तुम मुझे परेशान कर रहे हो। You are driving me nuts. You are driving me nuts. तुमने सब कुछ बिगाड़ दिया। You screwed up. You screwed up. मैं तुम्हें बहुत झेल चुका हूँ। I have had enough for you. I have had enough for you. इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। This is no brainer. This is no brainer. इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। बकबक मत करो। Don't prattle. Don't prattle. मुझसे पंगे मत लो। Do not mess with me. या फिर आप बोल सकते हो don't mess with me. इशारा मत करो। Don't gesture. Don't gesture. अपना दिमाग लगाओ। Apply your mind. Apply your mind. तुमने मेरे दिल की बात कह दी। You spoke my mind. You spoke my mind. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है। अपने दिमाग का इस्तेमाल करो। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। अब मुझे फोन रखना होगा। I have to get off the phone now. I have to get off the phone now. अब मैं फोन रख रही हूँ। I am getting off the phone now. I am getting off the phone now. इन दो sentences में क्या डिफरेंस है? यहाँ पे हम बोल रहे अब मुझे फोन रखना होगा। यहाँ पे हम बोल रहे अब मैं फोन रख रही हूँ। यहाँ पे रखने का काम कंटिन्यू चल रहा है, इसीलिए is M R के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज किया। I am getting off the phone now बोले हैं, ठीक है। तो जहाँ कंटिन्यू काम चलता है वहां पर is M R के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाते हैं, इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पर एम के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाया है। आज जाम कम है। There is less traffic today. There is less traffic today. बच्चों को चादर ओढ़ा दो। Put the sheet over the baby. Put the sheet over the baby. बिस्तर सही करो। Make your bed. Make your bed. आवाज नीचे करो। Lower your voice. Lower your voice. रुमाल लगा कर छींको। Sneeze into your hanky. Sneeze into your hanky. एक सेंटेंस आप लोगों के लिए है। आज मुझे बुखार है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। गाइस, वीडियो कैसी लगी वीडियो को कमेंट बताना बिल्कुल भी ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे वीडियोस के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।